fryums या फिर chips papad की रेसिपी तभी परफेक्ट होती है जब वो अपने साइज़ के फूल का डबल हो जाए। इसका मतलब आपको बिल्कुल परफेक्ट रेसिपी दी जा रही है। ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बच्चों के बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाले हैं। दोस्तों, ये एक ऐसी रेसिपी है जिसे बिना प्लानिंग के ही बनाया जा सकता है, चार से पाँच घंटों में रेडी हो जाती है। तो अगर आपने कुछ भी प्लान नहीं किया है, कुछ भी तैयार नहीं है, तो ये फटाफट वाली इंस्टेंट रेसिपी है, ज़रूर बना लीजिए। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है उमा रावत और स्वागत है आपका foodzlife में। साबूदाने के chips या फिर fryums बनाने के लिए हमने एक कप साबूदाना लिया है। आप घर में मौजूद किसी भी कप से मेज़रमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने बारीक वाला साबूदाना लिया है। आप किसी भी साबूदाने से ये रेसिपी तैयार कर सकते हैं। तो सबसे पहला काम हम क्या करेंगे, साबूदाने को तीन से चार पानी में अच्छे से वॉश कर लेंगे। उसके बाद हम एक पैन चढ़ाएंगे गैस पे और इसके अंदर हम उसी कप से ढाई कप पानी लेंगे। जी हाँ, एक कप साबूदाने के लिए ढाई कप पानी इस्तेमाल करेंगे। अब पानी में हम तेज़ बॉयल आने देंगे। इसके पहले हम इसके अंदर नमक ऐड कर लेंगे और जो भी फ्लेवर्स आपको पसंद है वो इसके अंदर आप ऐड कर सकते हैं। अब आप देख सकते हैं पानी में बॉयल आ चुका है और साबूदाना भी हमने अच्छे से वॉश कर लिया था। अब हम इसके अंदर ये साबूदाना ऐड करेंगे और गैस की आंच को बिल्कुल बंद कर देंगे इस टाइम। जैसे ही साबूदाना ऐड करेंगे इसे हम थोड़ा सा चला देंगे, अलट पलट देंगे। अब हम साबूदाने को इस गर्म पानी में ओवरनाइट सोक करेंगे। यदि आपके पास टाइम कम है तो चार से पाँच घंटे ज़रूर इसे भिगाएं। इसे ढक देंगे। नेक्स्ट डे देखते हैं, चार से पाँच घंटे या फिर ओवरनाइट सोक करने के बाद आपको साबूदाना कुछ इस तरीके का दिखेगा। ये फूल चुका है और इसने सारा पानी सोक कर लिया है। अब हम इसे पीस लेंगे, बारीक पीसेंगे इसे। तो एक मिक्सी का छोटा ग्राइंडर जार लेंगे और उसके अंदर बैचेस में इसे पीसेंगे। इसे पीसने में हम पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करेंगे और इसे बारीक पीसेंगे। दो से तीन बैचेस में ये पीस जाएगा आराम से और फिर इसे एक बोल में शिफ्ट कर लेंगे। हमारा साबूदाना पिस चुका है और अब हम इसे स्पून की मदद से थोड़ा फेंट लेंगे। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, इतनी थिक है। हमें कुछ ऐसी ही कंसिस्टेंसी चाहिए थी। आप इसके अंदर दो उबले हुए आलू कद्दूकस में ग्रेट करके ऐड कर सकते हैं, इससे टेस्ट अच्छा आता है। या फिर आप इसके अंदर जीरा, अजवाइन, लाल मिर्च कुटी हुई, हरी मिर्च, करी लीव्स, ये सब चीज़ें भी ऐड कर सकते हैं फ्लेवर के लिए। इस पेस्ट को साइड रखेंगे और नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, एक पाइपिंग बैग लेंगे। आप इसकी जगह पर दूध का थैला या फिर तेल का खाली पड़ा थैला, दाल चावल का थैला ले सकते हैं। इससे आपको एक कोन बनाना है और उसके बाद हम इसके अंदर ये साबूदाने का पेस्ट भरेंगे, इसे रिफ़िल करेंगे और इसके बाद हम इससे fryums या फिर chips बनाएंगे। तो इस तरीके से हम इसका कोन काट देंगे। बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखिएगा क्योंकि ये सूखने के बाद और पतले हो जाते हैं, तो बस मीडियम थिक रखिएगा। और उसके बाद हम इस तरीके का एक फ्रिज मैट ले लेंगे। ये सबसे बेस्ट होता है, इस पर बिल्कुल भी तेल लगाना नहीं पड़ता है। बिना तेल के इस पर ये पापड़ चिपकेंगे नहीं बिल्कुल भी। जैसे ही ये chips सूखेंगे अपने आप निकलने लगते हैं, इसे आपको निकालना नहीं पड़ता। और अब हम साबूदाने के chips या फिर fryums बना लेंगे। जैसा भी शेप आपको पसंद हो, साइज़ पसंद हो, वैसे आप इस पर डिज़ाइन देते जाइए। बहुत ही इजी और इंटरेस्टिंग है। साबूदाने के fryums को कौन सी डिज़ाइन दिया जाए, कौन सा शेप दिया जाए, इस वीडियो से आपको मिलने वाले हैं काफ़ी सारे आइडियाज़। जी हाँ, इंटरेस्टिंग हो सकते हैं ये आइडियाज़, आप इन्हें ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यहाँ पर हमने सर्कल, ट्रायंगल, स्क्वायर शेप दिया है। यदि आपके घर में छोटे किड्स हैं तो आप उन्हें इस तरीके के अल्फ़ाबेट्स भी बनाकर दे सकते हैं। इस तरीके के fryums बाज़ार से बहुत महंगे दामों में आते हैं। आप इन्हें घर पर बनाकर हेल्दी तरीके से बच्चों को दे सकते हैं। बच्चे बहुत ही इंटरेस्ट लेकर इसे खाएंगे भी और आपके काम में हाथ ज़रूर बटाएंगे। तो यहाँ पर हमारे ए टू जेड अल्फ़ाबेट्स तैयार हैं। अल्फ़ाबेट्स के अलावा आप बच्चों की फेवरेट चीज़ों को भी ड्रॉ कर सकते हैं, जैसे कि अम्ब्रेला, फ़िश या फिर रैबिट इत्यादि। मिकी माउस बना सकते हैं। इस तरीके के डिज़ाइंस बनाकर उन्हें दे सकते हैं। ये fryums सूख कर रेडी हैं। इन fryums को सुखाने में मुझे सिर्फ एक रात का समय लगा है। फ़ैन के नीचे सुखाया है हमने इसे और नेक्स्ट डे एक घंटे या दो घंटे की धूप दिखा दी है। अब इन्हें हम साल भर के लिए स्टोर कर सकते हैं। ये chips ड्राई होने के बाद अपने आप शीट को छोड़ देते हैं, इसे निकालना नहीं पड़ता। मैं आपको यही रिकमेंड करूंगी कि आप ये fryums बनाकर फैलाने के लिए फ्रिज मैट का इस्तेमाल करें। इनके बड़े-बड़े रोल्स भी आते हैं। तो हमने आपको काफ़ी ढेर सारे डिज़ाइंस दे दिए fryums बनाने के और अब चलिए इन्हें तलकर देखते हैं कि रिजल्ट कैसा है। इन्हें तलने के लिए तेल अच्छा गर्म कीजिएगा, उसके बाद ही हम इन्हें फ्राई करेंगे। fryums या फिर chips papad की रेसिपी तभी परफेक्ट होती है जब वो अपने साइज़ के फूल कर डबल हो जाए। जैसा कि आप अभी वीडियो में देख पा रहे हैं, तेल में fryums डालते ही अपने साइज़ के जस्ट डबल होते जा रहे हैं। इसका मतलब आपको बिल्कुल परफेक्ट रेसिपी दी जा रही है। ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बच्चों के बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाले हैं। दोस्तों ये एक ऐसी रेसिपी है जिसे बिना प्लानिंग के ही बनाया जा सकता है, चार से पाँच घंटों में रेडी हो जाती है। तो अगर आपने कुछ भी प्लान नहीं किया है, कुछ भी तैयार नहीं है, तो ये फटाफट वाली इंस्टेंट रेसिपी है, ज़रूर बना लीजिए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा और शेयर कर सकते हैं इसे अपने दोस्तों के साथ, फैमिली मेम्बर्स के साथ। और अगर आप ऐसे ही वीडियोस और भी देखना चाहते हैं, सूजी के fryums, चावल के fryums या फिर अरारोट के पापड़, मूंग दाल पापड़, आप हमें कमेंट कीजिए, हम आपको उनके लिंक ज़रूर प्रोवाइड करेंगे। अब आप ये पापड़ की क्रिस्पीनेस देख सकते हैं, कितने ज़्यादा करारे बने हैं। ये देखिए, है ना एकदम क्रिस्पी। साबूदाने के chips पे आप इस तरीके का मसाला स्प्रिंकल करके भी एंजॉय कर सकते हैं। तो अभी आप ये वीडियो एंजॉय कीजिए, हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye and take care. Thank you for watching, have a great day.